कैनेडा से एक बुरी खबर सामने आई है प्रेन क्रेश में मारे गई इंजिया के दो ट्रेनी पाइलट्ट कैनेडा में विमान का हफसा हो गया है वहाँ भारत के दो ट्रेनी पाइलट्ट समे तीन लोगों की मौत हो गई है दोनों ट्रेनी पाइलट मुंबई के रहने वाले थे इनके नाम अभाय गड्रू और याश विजयर रामू बड़े था यहादसा ब्रिटिश कोलंबिया प्रांथ में वैंकूवर से करीब 100 किलो मीटर दूर इस्ट इलाके में हुआ है बहाँ चिले वैक में छोटा विमान हवाई अड़े के पास एक मोटल के पीछे दुरगटना ग्रस्त हो गया जिससे दो ट्रेनी पाइलट और उसमें सवार एक अन्यकी मोट हो गई इस घटना के बाद तुरंद ही अम्बुलंस और उनकी टीम वहाँ पर पहुची यहादसा कैसे हुआ इसका आब कनाडा की सिर्कार पता लगाएगी इस हादसे में मुंबाई के दो ट्रेनी पाइलट भी मारे गए है